साथियों भारतिय संस्कृति के विविद रंगों और आध्यात्मिक शक्ति ने हमेशा से दुनिया भर के लोगों को अपनी और खींचा है अगर मैं आपसे कहूँ कि भारतिय संस्कृति अमेरिका, कनेडा, दुबई, सिंगापूर, पस्चिम यूरोप और जापान में बहुत ही लोग प्रिया है तो ये भात आपको बहुत सामानले लगेगी आपको कोई हरानी नहीं होगी लेकिन अगर ये कहूँ कि भारतिय संस्कृति का लेटिन अमेरिका और साउथ अमेरिका में भी बड़ा आकर्शन है तो आप एक बार जरूर सोच में पढ़ जाएंगे मेकसिको में खादी को बढ़ावा देने की बात हो एफिर ब्राजिल में भारतिय परंपराओं को लोगप्रिय बनाने का प्रयास मन की बात में हम इन विश्यों पर पहले चर्चा कर चुके हैं आज मैं आपको अर्जेंटिना में फहरा रहे भारतिय संस्कृति के पर्चम के बारे में बताऊंगा अर्जेंटिना में हमारी संस्कृतों को बहुत पसंद किया जाता है 2018 में मैंने अर्जेंटिना की अपनी आत्रा के दोरान योग के कारकम में योगा फोर पीस में हिस्सा लिया था यहां अर्जेंटिना में एक संस्ता है हस्तिनापूर फाउंडेशन आपको सुन करके अस्यर होता है न, कहां अर्जेंटिना और वहां भी हस्तिनापूर फाउंडेशन, यह फाउंडेशन अर्जेंटिना में भारतिय वैदिक परंपराओं के प्रसार में जुटा है, इसकी स्थापना 40 साल पहले एक मेडम प्रफेसर एडा एलबरेट ने की थी, आज प्रफेसर एडा एलबरेट 90 वर्सकी होने जा रही है, भारत के साथ उनका जुड़ाव कैसे हुआ, यह भी बहुत दिल्चस्प है, जब वो 18 साल की थी, तब पहली बार भारतिय संस्कृति की शक्ती से उनका परिचे हुआ, उन्होंने भारत में काफी समय भी बिताया भगवत गीता और उपनिशदों के बारे में गहराई से जाना, आज हस्तिनापूर फाउंडेशन के 40,000 से अधिक सदत से हैं, और अर्जेंटिना एवं अन्य लेटिन अमेर के देशों में इसकी करीब 30 साकाएं हैं, हस्तिनापूर फाउंडेशन ने स्पेनिस भासा में 100 से अधिक वैदिक और दार्षनिक ग्रंध भी प्रकाशित किये हैं, इनका आश्रम भी बहुत मनमोहक है, आश्रम में 12 मंदिरों का निर्मान कराया गया है, जिनमें अनेक देवी देवताओं की मुर्तियां है, इन सब के केंद्रे में एक ऐसा मंदिर भी है, जो अध्वैत वा पूरी दुनिया के लिए एक अनमोल धरोहर है, दुनिया भर के लोग उसे जानना चाहते हैं, समझना चाहते हैं, जीना चाहते हैं, हमें भी पूरी जिम्मेदारी के साथ अपनी सांस्कृतिक विरासत को खुद अपने जीवन का हिस्सा बनाते हुए सब लोगों तक जाने का प्रयास करना चाहिए